दोस्तों उल्टी गिनती शुरू। यहाँ पे SinghamAgain का ऑफिशियली ट्रेलर कब आने वाला है फाइनली भाई साहब पता लग गया। यहाँ पे कोई रूमर नहीं, कोई गाइस यहाँ पे फेक न्यूज़ नहीं, यहाँ पे कह सकते हैं कि ऑफिशियल ट्रेलर अपडेट। जैसे कि गाइस आप लोगों को पता ही होगा कि भूल भुलैया के मेकर्स भाई एक के बाद एक चाल चल रहे हैं। यहाँ पे कहीं ना कहीं उसका टीजर दोस्तों जब आया तो उसमें बहुत अच्छे खासे व्यूज़ आ गए, तो कहीं ना कहीं लोग ये बात कह रहे हैं कि आ, कहीं ना कहीं भूल भुलैया पार्ट थ्री टक्कर देगी बहुत तगड़ी। लेकिन रुको ज़रा, सब्र करो, दोनों का ही गाइज हम लोग पहला मटेरियल देखने के बाद ही फैसला कर सकते हैं। हालांकि ठीक है, स्त्री टू ने बहुत अच्छे कलेक्शन किए, ये उसी जनर की मूवी है, लेकिन यहाँ पिक्चर अभी बाकी है। तो गाइज आखिर कब आ रहा है SinghamAgain का ऑफिशियल ट्रेलर, ये बात ऑफिशियली कंफर्म हो चुका है। साथ ही साथ यहाँ पे हम लोग दोस्तों बात करेंगे कि भूल भुलैया का ट्रेलर कब आ रहा है, उसके बारे में भी ऑफिशियली लगभग पता लग चुका है। साथ ही साथ दोनों के ही दोस्तों जो ओटीटी डील्स हैं उनके बारे में जो बातें पता लगी है दोस्तों वो आपको हैरानी में डालेगी। और कहीं ना कहीं ये अजय देवगन की अभी तक जितनी भी मूवीज आई है ये उन सब में दोस्तों सबसे महंगा बिका है। किसमें बिका है, किस ओटीटी प्लेटफॉर्म में, इसकी भी बात करेंगे। तो भाई साहब कीजिए लाइक सब्सक्राइब ताकि आपको ऐसे ही और वीडियो मिलते रहे। तो करते हैं अपने इस वीडियो को शुरू, let's start. तो गाइस यहाँ पे हम लोग बात करें कि SinghamAgain के मेकर्स कब ला रहे हैं भाई साहब ट्रेलर, और ये ट्रेलर ही मुझे लगता है कि पहला मटेरियल होगा। टीजर तो बताया जा रहा था कि आज ही आने वाला है तीन अक्टूबर को, लेकिन गाइज कह सकते हैं कि जो बड़ी मूवी होती है जिनका ज़्यादा हाइप होता है उसके जो रूमर्स खबर है, जो फेक न्यूज़ है वो भी गाइज काफ़ी निकल के आती हैं, तो लोग एक्साइटेड रहते हैं। तो मैं भी गाइज आज सुबह से ही इंतज़ार कर रहा था कि कुछ हमें आता हुआ दिखाई दे। तो गाइज देखो यहाँ पे जो ट्रेलर इसका जिस दिन आ रहा है उसके लिए शायद एक मोशन पोस्टर आ जाता आज तो थोड़ा सा तसल्ली मिल जाता, लेकिन कोई बात नहीं, जो भी अपडेट आया है काफ़ी ज़बरदस्त आया है। उससे पहले गाइज यहाँ पे मैं आपको एक बड़ा अपडेट देना चाहता हूँ जो है SinghamAgain के आ, आ, से रिलेटेड। गाइज कहीं ना कहीं SinghamAgain को आपको पता है कि 200 करोड़ रुपए में नॉन थिएट्रिकल राइट्स में दोस्तों यहाँ पे बेचा गया है। मतलब guys non theatrical rights means यहाँ पे सैटेलाइट, ओटीटी और म्यूजिक राइट्स से कितने पैसे बरामद हुए हैं। तो भाई ये मतलब पहले ही गाइज कह सकते हैं कि काफ़ी हद तक अपना 80% तक का जो गाइज बजट है उसको रिकवर कर चुकी है। मूवी का बजट कुछ ढाई सौ तीन सौ करोड़ बताया जा रहा है और कहीं ना कहीं 200 करोड़ रुपए इन सभी वर्जन से आया है, इन सभी चीज़ों से आया है। लेकिन गाइस 130 करोड़ रुपए सिर्फ ओटीटी डील से, 130 करोड़, जो कि भाई अपने आप में एक बड़ा अमाउंट है दोस्तों। अमेजन प्राइम ने गाइस एक्वायर कर लिया है इसके राइट्स, यानी कि दो महीने बाद जब थिएटर में ये रिलीज होगी उसके दो महीने बाद ओटीटी में देखने को मिलेगा। कहाँ पे? सीधे तौर पे अमेजन प्राइम में। जो कि गाइस अगर हम लोग देखें अजय देवगन की अभी तक जितनी भी मूवीज आई हैं बड़ी बड़ी मूवी, उन उनके गाइज अगर आप लोग यहाँ कंपैरिजन करो तो उससे डबल ही है गाइज इसका 130 करोड़ रुपए, आउटस्टैंडिंग। और बाकी जो गाइज पैसे हैं वो टीवी में दिखाने के लिए और म्यूजिक राइट्स से गाइज ये लोग बरामद किए हैं।
तो अपने आप में एक बड़ा गाइज बात है, 200 करोड़ यहाँ भूल SinghamAgain. लेकिन अगर हम लोग भूल भुलैया की बात करते हैं तो गाइज इसका भी अपडेट आया है 135 करोड़ रुपए में दोस्तों इस मूवी के नॉन थिएट्रिकल राइट्स यानी कि OTT rights, satellite right, music rights को दोस्तों बेचा गया है। यानी कि अगर आप लोग यहाँ पे देखो मूवी का बजट कितना है भाई साहब, ऑलमोस्ट दोस्तों देखो जो प्रीवियस पार्ट था वो 60-70 करोड़ बन गया था, लेकिन इस बार का वीएफएक्स सब कुछ बड़ा लग रहा है, तो हम लोग 100 करोड़ से ऊपर का इसका बजट मान सकते हैं। तो गाइज इसने तो भाई साहब रिलीज से पहले ही अपने बजट को भाई क्रॉस कर लिया है, मतलब मतलब निकाल लिया दोस्तों यहाँ पे बजट को। और अगर हम लोग यहाँ पे बात करें अगले अपडेट की, और वो है BB3 के ट्रेलर की, तो भाई SinghamAgain के ट्रेलर से पहले दोस्तों इसका आपको ऑफिशियल ट्रेलर आता हुआ दिखाई देगा। अगर हम लोग पिंक विला के रिपोर्ट्स की माने तो 6 तारीख को, गाइस 6 अक्टूबर को भूल भुलैया पार्ट 3 के ट्रेलर को भी दोस्तों आप लोग देख लोगे। यानी कि यहाँ पे जब तक SinghamAgain के मेकर्स अपना पहला चाल खेलेंगे उससे पहले ये लोग दो चाल खेल देंगे भाई, दो चाल दोस्तों ये खेल देंगे। अगर हम लोग आईएमडीबी की मोस्ट एंटिसिपेटेड लिस्ट देखते हैं या फिर बुक माई शो का इंटरेस्ट देखते हैं तो भाई साहब यहाँ भूल भुलैया 3 आगे है। लेकिन जब ट्रेलर आएगा SinghamAgain का तब देखेंगे कि दोस्तों कौन कितने पानी में। तो यहाँ पे ये कुछ अपडेट आए हैं भाई भूल भुलैया पार्ट 3 से रिलेटेड। लेकिन अभी आप लोग बोलोगे कि मुद्दे पे आ जा, ये सब चीज़ें तो ठीक है, मुद्दे पे आ जा कि हमें ट्रेलर कब देखने को मिलेगा, क्योंकि लास्ट अपडेट 3 अक्टूबर का था इसके ट्रेलर का। अब वो वो जो गाइज अपडेट है वो भी अपडेट ही रह गया, मतलब वो भी गाइज कहीं रूमर्स के बाजार में कहीं गुम हो गया। लेकिन अभी अगर हम लोग दोस्तों माने तो यहाँ पे आ, पिंक विला के रिपोर्ट्स एक्सक्लूसिव जो गाइज इसका ट्रेलर है SinghamAgain का, वो 7 तारीख को गाइस, यानी कि BB3 के ट्रेलर के नेक्स्ट डे दोस्तों ये लोग अपना कारनामा करेंगे। और अगर हम लोग दोस्तों यहाँ पे देखें तो कहीं ना कहीं ये ऑलमोस्ट कंफर्म दोस्तों बातें बताई जा रही है। यहाँ पे बताया जा रहा है कि Singham again trailer on October 7, 7 अक्टूबर को दोस्तों इसका ट्रेलर रिलीज किया जाएगा। और इसके लिए ये लोग कह सकते हैं कि दोस्तों एक मेगा इवेंट भी रखने वाले हैं। मुंबई में एक मेगा इवेंट होगा और कहीं ना कहीं ये ट्रेलर रिलीज होने के बाद से ही इसके प्रमोशनली जो गाइस स्ट्रेटेजी है इसके ऊपर काम किया जाएगा, प्रमोशन इसका गाइस शुरू हो जाएगा। और मे बी शायद आपको कपिल शर्मा के शो में भी ये पूरी टीम देखने को मिलेगी। और बताया जा रहा है कि गाइस यहाँ पे अजय देवगन ही नहीं, जो स्पेशल अपीयरेंस कैमियो वगैरह कर रहे हैं वो भी इस मूवी को प्रमोश प्रमोट करेंगे। और कहीं ना कहीं ये एक में भी मेरे ख्याल से दोस्तों रोहित शेट्टी की स्ट्रेटेजी है और मुझे लगता है कि एक अच्छी बात है यहाँ पे, क्योंकि इसमें कैमियोज भी वगैरह बहुत है। तो फिलहाल दोस्तों उल्टी गिनती शुरू हो गई है। आज 3 तारीख है, 3 4 5 6, तो कुछ 4 दिन बाद आएंगे अपने बाजीराव सिंघम लेके SinghamAgain, यानी कि सिंघम 3। तो गाइज यहाँ पे देखना काफ़ी दिलचस्प होगा कि मेनली हाइप कौन लेके जाता है। दोस्तों हाइप ही ओपनिंग है। अगर आप मूवी की, आपके मूवी की हाइप अच्छी है तो ओपनिंग अच्छी लग जाएगी। ठीक है, यहाँ पे भूल भुलैया पार्ट थ्री के हमें विजुअल्स वगैरह अच्छे लग रहे हैं, टीजर ने काफ़ी इंप्रेस किया, लेकिन उस लेवल का नहीं जिस लेवल का हमने सोचा था। तो गाइज यहाँ पे देखते हैं कि BB3 का ट्रेलर क्या करता है, इस बार की स्टोरी किस तरीके की होगी। यहाँ पे उन लोगों ने बताया है रूह बाबा वर्सेस मोंजली का, तो देखते हैं कि गाइस क्या होगा। लेकिन अगर मैं आपको बताऊं, अगर SinghamAgain का दोस्तों ट्रेलर क्लिक कर गया तो गाइस यहाँ पे मुझे लगता है कि बड़ा फेरबदल हो सकता है। SinghamAgain कोई छोटी मोटी मूवी नहीं है। यहाँ रोहित शेट्टी जब भी दिवाली में अजय देवगन के साथ आते हैं तो भाई साहब बॉक्स ऑफिस को फाड़ते हैं। इवन अगर नॉन दिवाली में भी अजय देवगन के साथ ये बंदा आता है, ये लक्की है भाई एक दूसरे के लिए। जी गाइस, आप लोग मानो या ना मानो, एक भी फिल्म इनकी फ्लॉप नहीं हुई आज तक, चाहे आप लोग पुरानी मूवीज़ भी इनकी क्यों ना ले लो। यहाँ खुद रोहित शेट्टी कई बार बोलते हैं कि मैं आज जो भी हूँ, जो जो भी कुछ हूँ मैं, वो मुझे बोलने में शर्म नहीं आ रही कि मैं अजय देवगन की वजह से हूँ। तो गाइस यहाँ पे कुछ ये खबरें कह सकते हैं कि इंटरनेट में दोस्तों आग लगा रही है। मुझे लगता है कि यहाँ पे कहीं ना कहीं बवाल होने वाला है। और गाइस देखो एक और चीज़ यहाँ पे शायद आप लोग इसको ऐसे ही ऐसे ही आप लोग ले लो, लेकिन मुझे लग रहा है कि ये एक बड़ा रोल निभा सकता है इस मूवी का ब्लॉकबस्टर होने में। अजय देवगन जो गाइज हैं, ये कह सकते हैं कि हटके मूवी कर रहे हैं और इनकी अभी प्रीवियस मूवी नहीं चली। लेकिन गाइज अगर आप लोग एक बात में ध्यान दो कि स्त्री टू में अक्षय कुमार ने दोस्तों कैमियो किया, वैसे उनकी खुद की मूवी नहीं चल रही अगर आप लोग उनके प्रीवियस कुछ पाँच सात मूवी देखो, लेकिन गाइज जब वो कैमियो करते हैं तो वो मूवी ब्लॉकबस्टर हो जाती है। तो गाइज इसमें भी वो कैमियो में स्पेशल अपीयरेंस के, के किरदार में, तो भाई ब्लॉकबस्टर के गाइज चांसेस पूरे ज़्यादा हैं। बताओ क्या है कहना, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।